नमस्कार, आज हम एक स्पेशल कश्मीरी डिश लेके आए हैं, दम आलू। आपने यूजुअली जो रेस्टोरेंट में दम आलू खाई होगी वो एक बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनती है। या तो वो उबले हुए आलू दही के करी इसमें ग्रेवी में डालते हैं या टमाटर प्याज की ग्रेवी में, पर जो ऑथेंटिक kashmiri dum aloo है उसका बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। तो आज हम आपको बताएंगे कि ऑथेंटिक kashmiri dum aloo kaisey banate hai। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो please like, share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दम आलू। दम आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं एक किलो आलू। एक किलो आलू में लगभग चौदह से पंद्रह आलू आए हैं और इसमें जो है हमने दम आलू बनाने के लिए कोशिश करनी चाहिए जो आलू है सब एक ही साइज़ के हो, ज़्यादा बड़े न हो, ज़्यादा छोटे न हो, मीडियम साइज़ के होने चाहिए और गोल होने चाहिए। अब ये आलू मैंने वॉश किए यहाँ पर अच्छी तरह से। अब हम इसको गरम पतीले में डालेंगे, पानी के पतीले में, और इसको तब तक उबालेंगे जब तक इसका छिलका ना उठ जाए। उबालना तब तक कि खाली छिलका उठना चाहिए, टूटने नहीं चाहिए। ये देखिए आलू उबल के हो गए हैं। अब हम इसको चेक करते हैं कि लगभग मैंने इसको पंद्रह से बीस मिनट तक उबाला है। अब हम इसको चेक करते हैं कि इसका छिलका उठ रहा है कि नहीं। ये देखिए छिलका आराम से उठ रहा है, तो और उबालने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको आलू को पानी से बाहर निकाल देंगे। ये सारे आलू जो है अब हम इनका एक एक करके छिलका उतारेंगे। इसको हाथ से छिलका उठाना है, चाकू से ना उठाएं। ऐसे करके एक एक करके हम पूरे सारे आलू का छिलका उतार देंगे। ये देखिए सारे आलू का छिलका हमने उतार दिया है। अब हमने ये टूथपिक लिया है, यहाँ पे टूथपिक से हम ये सारे आलूओं को जो है इसको पूरा छेद करेंगे ऐसे आलू को। आप देख सकते हैं कि मैं कैसे छेद कर रही हूँ उन पे। पूरे आलू को अच्छी तरह से छेद करना। छेद करने से क्या होता है, ये जब हम आलू फ्राई करते हैं, आलू एक तो बाहर से भी अच्छी तरह से फ्राई होते हैं और अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाते हैं, कच्चे नहीं रहते हैं अंदर से भी। ऐसे करके हम सारे आलू को छेद करेंगे। ये आलू का एक स्पेशल टैक्टिक है। दम आलू बनाना एक बहुत ही कला का काम है और बहुत पेशेंस का काम है। चलिए अब हमने कढ़ाई में यहाँ पर तेल लिया है। तेल उतना लेना है जितना उसमें आलू अच्छी तरह से डीप फ्राई हो जाए। और हम जो यहाँ पर आलू है, ये देखिए कैसे छेद हुए हैं आलू को, ऐसे सब आलू में का छेद करना है। अब हम इनको दो बैचेस में फ्राई करेंगे। बिल्कुल ओवर क्राउडेड भी नहीं होने चाहिए और कम भी नहीं पड़ने चाहिए।
लगभग मैंने यहाँ पर छः आलू एट ए टाइम पे फ्राई किए हैं। और ये बात हमें ध्यान रखनी है, फ्राई जब हम आलू करेंगे इनको हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है, इनको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, ना लो फ्लेम पे। लो ज़्यादा लो फ्लेम पे फ्राई करोगे तो बहुत ही टाइम लगेगा, और ज़्यादा हाई फ्लेम पे फ्राई करोगे तो इनका क्या होगा कि आलू बाहर से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इनको एकदम खस्ता फ्राई कर, करना है हमें। फ्लेम बिल्कुल मीडियम होनी चाहिए। देखिए आलू, ये आप देख सकते हैं कि आलू कैसे कितनी अच्छी तरह से फ्राई हुए हैं। ये जो इनके हमने होल्स किए थे, हाँ ये देखिए कितना अच्छा ब्राउन हो गया है। ये होल्स हमने किए थे, होल्स से कैसे बबल्स, तेल के बबल्स निकल रहे हैं। ये आप यहाँ देखिए, हमने फ्लेम भी कितनी है गैस की, इसी यही मीडियम फ्लेम आपको रखनी है, इसी पे फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे कभी भी आलू को फ्राई ना करें, क्योंकि ये बाहर से फिर एकदम फ्राई हो जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रहेंगे, फिर आपके दम आलू अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए यहाँ पर आलू लगभग फ्राई हो चुके हैं। अब हम ये बैच निकालेंगे और ऐसे हम जो है दूसरा बैच भी फ्राई करेंगे। आलू को हम जो सर्विंग बाउल है जिसमें हमें दम आलू निकालने हैं, उसी में हम लोग ये फ्राई किए हुए आलू निकाल देंगे। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले ही बोला, दम आलू बनाना बहुत ही पेशेंस का काम है। दम आलू में सबसे ज़्यादा टाइम जो लगता है वो फ्राई करने के लिए ही लगता है। तो ये देखिए हमारे यहाँ सारे दम आलू जो है फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए कितने खस्ते लग रहे हैं और एकदम ब्राउनिश लग रहे हैं, आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसका ग्रेवी बनाना बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन में तेल लिया है। तेल मैंने वही यूज़ किया जिसमें हमने आलू फ्राई किए हैं। तो अब हम पहले अपने खड़े मसाले बना देते हैं। इसको तब तक हम एकदम लो फ्लेम पे रखेंगे। खड़े मसाले में हम लेंगे एक टीस्पून जीरा, दो Moti Elaichi, दो Hari Elaichi और तीन Laung डालेंगे। अब हम इसको हल्का सा कूटेंगे। कूटते इसलिए है कि जीरा, ये जो एक तो जीरा थोड़ा सा क्रश हो जाएगा और जो इलायची है उसके जो अंदर के दाने हैं उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो जब टूट के फिर हम मसालों में उबल जाता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है उसका फ्लेवर। तो ये खड़े मसाले तैयार हो गए, तेल भी हमारा हल्का सा गर्म हो गया। अब हम इसमें डालेंगे दो Tej Patta, साथ में हम डालेंगे ये खड़े मसाले जो हमने अभी तैयार किए हैं।
अब इसको हल्का सा तेल में भुनेंगे, इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। जब इसके एकदम फ्लेवर्स बाहर निकले तब तक हमें इसको भुनना है, जलाना नहीं है। ये देखिए भुन गया मसाले, खड़े मसाले हमारे अच्छी तरह से। अब हम इसमें डालेंगे दो चुटकी हींग, चार टे, टेबल स्पून मैं इसमें डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूजली दिखती बहुत रेड है, ऐसे लगता है कि बहुत तीखी होगी, पर इसका कलर काली रेड होता है, पर तीखापन भी बहुत ही कम होता है इसका। तो हम इन मसालों को तेल में अच्छी तरह से भुनेंगे। हल्का भुनने के बाद हम डालेंगे इसमें एक टेबलस्पून दही। बस एक ही टेबलस्पून डालना, उससे ज़्यादा नहीं। दही डालने से क्या होता है, मसाले अच्छी तरह से भुन जाते हैं, कलर अच्छा निकलता है और अगर आपकी मिर्ची में तीखापन है वो भी कम हो जाता है। अब मैं इसमें हल्का सा पानी डालूंगी, लगभग तीन चार टेबलस्पून, और इसको हम फिर से थोड़ा सा गैस की आंच तेज़ करेंगे और मसालों को इसमें भुनेंगे फिर से। अब मैं इस पर बाकी के मसाले ऐड करूँगी। आधा टीस्पून मैंने यहाँ पे डाला है Dalchini Powder, दो टेबलस्पून मैंने डाला है शुंठ सौंफ का पाउडर और एक टीस्पून हम डालेंगे शुंठ का पाउडर। दम आलू में हल्दी नहीं डलती है, अब अगर आप हल्दी इसमें डालोगे तो उसका कलर एकदम चेंज हो जाएगा। अभी सारे मसाले जो हैं हम लोग अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए कलर कितना अच्छा आया है, ग्रेवी कितनी थिक हो गई है। ये पूरा मसाला और तेल की ग्रेवी है। और लास्ट में जब हमारे दम आलू बनेंगे, लास्ट में बस ये तेल और मसाला की ग्रेवी रहनी चाहिए। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा इसको मसाला, ये सब जो ग्रेवी है इसको हल्का सा मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। अब हम जो आलू हमने फ्राई किए थे वो इस ग्रेवी में डाल देंगे। देखिए इसमें कलर अच्छा आया है, ग्रेवी अच्छी लग रही है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। चलो हम गैस को थोड़ा सा तेज़ आंच पे अब हम ये मसाला और आलू जो है इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए मैं इसको लगभग तीन या चार मिनट के लिए मैं ये आलू को इस मसाल मसाले जो हमने यहाँ पर इस आलू और मसाला की जो ग्रेवी यहाँ बनी है तो उसको मैं दम देकर तीन से चार मिनट तक रखूँगी पा, बिना पानी के डाले हुए।
ये देखिए ग्रेवी कैसी थिक हो गई है। चलिए अब हम इसको दम देते हैं तीन से चार मिनट तक। बिल्कुल सिम पे हम रखेंगे गैस को, क्योंकि नहीं तो तेज़ आंच पे रखेंगे तो मसाले सारे जल जाएंगे। सिम पे गैस को रखिएगा। चलिए तीन मिनट होने वाले हैं। ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, तो हम इसका ढक्कन उठाएंगे और देखो कैसे तेल और तेल एकदम ऊपर आया है। अब मैं इसमें लगभग दो गिलास पानी डाल दूँगी। उसको हल्का हल्का एकदम धीरे के हाथ से मिक्स करना है ताकि आलू टूट ना जाए, एकदम आराम से। अब हम क्या करें, अब हम इसको लगभग सात से आठ मिनट तक तेज़ आंच पे पकाएंगे। सात से आठ मिनट तक पकाना है, आंच बिल्कुल तेज़ रखनी है। देखिए एकदम आठ मिनट हो गए हैं। हम देखते हैं, वाह, बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं दम आलू। ग्रेवी भी थिक हो गई है। अब हम क्या करें, अब आंच बिल्कुल सिम करेंगे और फिर से इसको लगभग दस मिनट तक सिम आंच पे पकाएंगे। यहाँ पर मैं जो एक टेबलस्पून जो है गरम मसाला ऐड करूँगी इसमें। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे गरम मसाला और ग्रेवी को। अब हम इसको लगभग दस मिनट तक बिल्कुल सिम आंच पे पकाएंगे, ढक्कन बंद करके। दस मिनट हो चुके वो ये देखिए दम आलू कैसे एकदम रेड लग रहे हैं, मसाला भी अच्छी तरह से, जो ग्रेवी भी है थिक हो गई है, बिल्कुल पानी नहीं दिख रहा है इसमें, एकदम मसाला और तेल की ग्रेवी लग रही है। अब हम क्या करें, एक एक करके हम पहले आलू निकालेंगे। ये देखिए आलू एकदम जैसे फ्राई किए थे वैसे ही, जैसे आप थोड़ा सा प्रेस करोगे एकदम तेल और मसाले निकलेगा आलू में से, बिल्कुल टूटे नहीं है। वाह, ये देखिए ग्रेवी जो रह गई है एकदम तेल और मसाला रह गई है। ये ग्रेवी भी हम जो है दम आलू में डाल देंगे आलू के ऊपर।
देखिए दम आलू हमारे तैयार हो गए हैं। आप इसको रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, पर यूजुअली हम लोग जो हैं चावल के साथ खाते हैं। देखिए गर्मा गर्म चावल हमारे तैयार है। अब हम इसके ऊपर दम आलू परोसेंगे। हमारे यहाँ कहावत है कि दम आलू ऐसे बनने चाहिए कि तेल की एक बूंद से पूरा जो है आपका चावल ख़त्म होने चाहिए। चलिए आलू को अंदर से चेक करते हैं कि अंदर से आलू हमारे कच्चे तो नहीं रह गए हैं। ये देखिए दम आलू को हम तोड़ के देखेंगे। और ये देखिए कैसे मसाला आलू के अंदर बिल्कुल गया है, ये आप देख सकते हैं। आ, ग्रेवी एकदम है आलू के अंदर। यही रीज़न है कि हम इसको प्रिक करते हैं फ्राई करने के टाइम। आप ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और हमें बताएं कि आपके दम आलू कैसे बने थे और आपको कैसे इनका टेस्ट लगा। हमें ज़रूर कमेंट्स में लिख के भेजिएगा। धन्यवाद।